नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मित्र सर्वमित्र और आप देख रहे हैं The Masla. मसला में आज का मसला बहुत गंभीर और बहुत सीरियस है। दरअसल आज का मसला हरियाणा के एक सरकारी महिला कॉलेज से जुड़ा हुआ है, जहां पर उस कॉलेज में तीन भेड़िए, एक एसोसिएट प्रोफेसर, एक जूनियर लैब अटेंडेंट और एक चपरासी, ये तीनों मिलकर छात्राओं की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे थे पिछले काफी लंबे समय से। एक छात्रा ने हौसला करके इस पूरे मामले को उजागर किया है। हम उस छात्रा के हौसले को दाद देते हैं। छात्रा ने एक शिकायत दी है उस कॉलेज के प्रिंसिपल को। बहुत लंबा चौड़ा लिखा है, आप बीती और जो उसने सुनी है, साथ में एक कॉल रिकॉर्डिंग और एक वीडियो भी उसने शिकायत के साथ सौंपा है। हालांकि इससे पहले उस छात्रा ने एक प्रोफेसर को भी शिकायत की थी, खबर है, लेकिन वहां पर कोई कार्रवाई या जवाब नहीं मिला, तो आखिरकार मजबूरी में छात्रा ने प्रिंसिपल को शिकायत की। अब मामला संज्ञान में आ गया तो प्रिंसिपल ने एक पांच सदस्यीय महिलाओं की टीम बनाई है जो इस मामले की जांच करेगी और फिलहाल उन तीनों को सस्पेंड कर दिया गया है। हम वो कॉल रिकॉर्डिंग या वीडियो आपको नहीं दिखा सकते। हम नहीं चाहते कि किसी का कोई निजी मामला वायरल हो और पता चले, लेकिन हम आपको इतना बता देते हैं कि अगर आप वो कॉल रिकॉर्डिंग सुन लें तो आप गुस्से से आग बबूला हो उठेंगे और इतना गुस्सा आएगा कि जो बंदा उसमें बोल रहा है, छात्रा को लेकर दबाव बना रहा है, आप उसको मारने तक चलेंगे। इतना गंभीर मामला है और वो हो रहा था एक सरकारी कॉलेज में। ये सरकारी कॉलेज फरीदाबाद में है दोस्तों, महिला कॉलेज। वहां पर ये जो तीन लोग, इनकी निगाह होती थी, एडमिशन जब होता था बच्चों का, छात्राओं का, उसी समय से उनका फोन नंबर लेते थे ये लोग और फिर देखते थे किस छात्रा से बात करनी है। बातचीत शुरू करते थे कि आपको पास करवा देंगे, अच्छे नंबर दिलवा देंगे एग्जाम में। पहले रुपयों से बातचीत शुरू होती थी और फिर शारीरिक संबंध तक पहुंच जाती थी। कॉल रिकॉर्डिंग में साफ नजर आ रहा है कि कैसे वो उनमें से एक दबाव बना रहा है, बार बार बोल रहा है और इतनी गंदी बातें कर रहा है।
उस छात्रा ने बताया कि ये काफी लंबे समय से चल रहा था। कुछ छात्राओं ने बताया है उनको कि ये काफी लंबे समय से चल रहा था, अभी आपको पता चला। तो ये खेल वहां पर खेला जा रहा था। जांच कमेटी बना दी गई है, लेकिन जड़ें बहुत गहरी हो सकती हैं अगर अच्छे से जांच की जाए। हम आपको बता दें कि कॉल रिकॉर्डिंग में वो बंदा ये कह रहा है कि हमने कमरा बुक करवा रखा है, आप हमारे साथ चलो, दो घंटे के लिए कमरा मिलता है, एक हजार रुपये लगता है। मतलब हमने उसको भी पास करवाया है, उस लड़की, किसी और लड़की की भी बात कर रहा है। और दूसरी रिकॉर्डिंग में वो कह रही है कि मैं नहीं जा सकती, मैं किसी और को भेजने की वो लड़की बात करती है। फिर उसके रंग रूप के बारे में, उसके शरीर के बारे में भी वो बंदा बात कर रहा है। मतलब इतनी गंदी बात उस कॉल रिकॉर्डिंग में है। तो ये एक गैंग था इन तीन लोगों का, जो फरीदाबाद के एक सरकारी महिला कॉलेज में छात्राओं की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे थे, और वो भी खबर है कि लंबे समय से कर रहे थे। जांच होनी चाहिए अच्छे से, ताकि जो भी लोग इसमें जुड़े हैं, अगर और भी लोग जुड़े हैं तो उनको बेनकाब किया जाना चाहिए। ये बहुत सीरियस मामला है। जिस देश में beti bachao beti padhao की बात होती है, अगर शिक्षण संस्थान में ही ऐसे मामले होंगे तो फिर सेफ जगह क्या है? और ये और भी कई जगह हो सकता है, कई और संस्थाओं में भी होता होगा। कई बार जो बच्चियां हैं, जो महिलाएं हैं, वो चुप रहती हैं, लेकिन हम आपसे गुजारिश करते हैं, अगर कोई भी महिला सुन रही है, कोई भी छात्रा इस वीडियो को देख रही है, जब भी कभी आपके सामने ऐसा कोई मामला आए तो आपने चुप नहीं रहना, उसी समय बेनकाब करना है, उसी समय शिकायत करनी है उच्च अधिकारियों को, उसी समय अपने घर वालों को बताना है कि ऐसा ऐसा कोई शख्स कोशिश कर रहा है, ताकि उसी समय उसके बारे में पता चले और उसकी जांच हो और उसको सजा मिले। अगर चुप रहेंगे तो इनके हौसले और बढ़ते जाएंगे, ये मामले और बढ़ते जाएंगे और पता नहीं कितने लोग, कितनी बच्चियां और कितनी छात्राएं और कितनी महिलाएं शिकार होंगी। इसलिए The Masla की ओर से गुजारिश है, किसी के सामने भी अगर ऐसा कोई मसला आता है तो उसी समय शिकायत दर्ज करवाए और इन लोगों को बेनकाब करें। आप लोगों का क्या कुछ सोचना है इस मसले के बारे में, आप क्या राय रखते हैं, आप भी हमें जरूर लिखकर भेजेंगे ताकि पता चले कहीं और भी कहीं कुछ हो रहा है तो वो हमें लिखकर भेज सकता है। नमस्कार।